Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत की न्यूएस्ट एयरलाइन Akasa Air के बारे में, जो कि फर्स्ट नवंबर से अपने केबिन में जो pets होते हैं, डोमेस्टिकेटेड pets जैसे कि डॉग्स, कैट्स, इनको अलाउ करेगी। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए Akasa Air की, तो इसका ऑफिशियल नाम है SNV Aviation Private Limited. ये भारत की एक लो कॉस्ट एयरलाइन है जिसका कि हेडक्वार्टर Maharashtra के Mumbai शहर में है। इसको फाउंड किया गया था भारत के फेमस इन्वेस्टर Rakesh Jhunjhunwala जी के द्वारा। अनफॉर्चुनेटली उनकी अगस्त 2022 में डेथ हो गई थी। 7 अगस्त 2022 को अकासा ने अपनी जो पहली कमर्शियल फ्लाइट है उसको रन किया था Mumbai से Ahmedabad के बीच में, और इसमें Rakesh Jhunjhunwala जी ने भी सफर किया था। हालांकि एक वीक के बाद ही उनकी मृत्यु हो गई थी। आज की डेट में इनके जो 6 प्लेन हैं वो सर्विस में है, बाकी के जो 12 प्लेन है ये मार्च 2023 तक सर्विस में ले आएंगे, यानी कि मार्च 2023 तक इनके टोटल 18 प्लेन ऑपरेशनल होंगे। और इसके बाद ये 54 और प्लेन अगले 4 सालों में ऐड करके टोटल जो इनका फ्लीट साइज है उसको 72 कर देंगे। अगर इस कंपनी का ओनरशिप स्ट्रक्चर देखें, ये एक अनलिस्टेड कंपनी है। सबसे ज्यादा जो शेयर ओनरशिप है वो Rakesh Jhunjhunwala जी और उनकी वाइफ के पास है, लगभग 45.97%। फिर जो कंपनी के सीईओ हैं विनय, Vinay Dube, उनके पास 16.13% और अन्य कुछ लोगों के पास मिलाकर के बाकी की ओनरशिप है। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Akasa Air भारत की सेकंड ऐसी एयरलाइन बनी है जो कि अपनी फ्लाइट में जो pets होते हैं उनको अलाउ करेगी ट्रैवल के लिए। इससे पहले सिर्फ Air India ही ऐसी एक एयरलाइन थी भारत में जो कि जो छोटे डोमेस्टिक pets होते हैं जैसे कि डॉग हो गए, कैट, बर्ड्स, इनको अलाउ करती थी अगर उनके पास हेल्थ और रेबीज वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट होते थे। तो Akasa Air जो अब है दूसरी एयरलाइन बनेगी। ये अपनी फ्लाइट्स में जो डोमेस्टिकेटेड यानी कि घरेलू जो कुत्ते और बिल्लियां होती हैं उनको अपने केबिन और साथ-साथ में cargo, cargo कंपार्टमेंट में भी अलाउ करेंगे। अगर आपके पेट का जो वेट है वो 7 केजी तक है तो आप उसको केबिन में अपने साथ फ्लाई करा सकते हैं, और अगर उसका वेट 7 से 32 केजी है तो आपको उसको एयरपोर्ट, एयरपोर्ट काउंटर पे चेक इन कराना पड़ेगा, जैसे चेक इन बैगेज होता है। और अगर वो 32 से 100 केजी उसका वेट है तो उसको एक cargo की तरह ट्रैवल किया जाएगा, क्योंकि उसके लिए बिगर जो क्रेट्स होते हैं वो रिक्वायर्ड होते हैं। और इसमें जो 7 केजी का जो एक पेट है वो आपको केबिन में जैसे अलाउड होगा, इसके अलावा एक आपको cargo में होगा। तो बिल्कुल जैसे जो आपके सूटकेसेस या लगेज के लिए जो वेट अलाउ होता है वही इसमें अलाउ किया जाएगा। तो एक टाइम पे आप 2 pets के साथ फ्लाई कर पाएंगे।
और इसकी जो बुकिंग है वो 15 अक्टूबर से आप अपने pets की बुकिंग करा सकते हैं। हालांकि 1 नवंबर से जो पहली फ्लाइट चलेगी उसमें pets अलाउड होंगे ऑफिशियली। और जो ये वेट लिमिट है हंड्रेड के जी तक, इसमें जो उसका वेंटिलेटेड कंटेनर होगा पेट का, उसका भी वेट काउंट किया जाएगा। इसके अलावा एयरलाइन ने जो एनजीओ है उम्मीद फॉर एनिमल फाउंडेशन, इसके साथ भी टाई अप किया है ताकि जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं एनिमल को फ्लाई कराने की, कैरी करने की, उसको फॉलो किया जा सके। साथ साथ में जो पेट पेरेंट्स होते हैं उनको भी एयर ट्रैवल के लिए प्रिपेयर किया जा सके। और अब अगर बात की जाए कि भाई दूसरी एयरलाइन क्या करती हैं पेट ट्रैवल के मामले में, तो Air India दो पेट तक आपको ऑन बोर्ड अलाउ करती है, जिसमें कि डॉग्स, कैट्स और बर्ड्स हो सकते हैं। हालांकि उनका जो मैक्सिमम वेट है वो फाइव के जी तक अलाउड होता है। और इसके अलावा उनका मुंह ढका होना चाहिए, लीस्ट होने चाहिए, यानी कि पट्टा उनको बंधा होना चाहिए। और इसके अलावा जो एक्सेस बैगेज चार्जेस होते हैं वो भी लगाए जाते हैं अगर आप pets कैरी कर रहे हैं। हालांकि Air India अगर आपके जैसे डिफरेंटली एबल्ड पैसेंजर हैं, उनके कुछ सर्विस डॉग्स हैं, तो उनकी जो फीस है उसको वेव ऑफ कर देती है। इसके अलावा जो SpiceJet की cargo आर्म है स्पाइस एक्स, स्पाइस एक्सप्रेस, ये भी pets को फ्रेट की तरह यानी कि गुड्स की तरह कैरी करती है। इसके अलावा जो Indigo, SpiceJet, विस्तारा और एयर एशिया हैं, ये किसी भी लाइव एनिमल को ट्रांसपोर्ट के लिए अलाउ नहीं करते। सिर्फ ये उन्हीं को अलाउ करते हैं जैसे कि किसी ब्लाइंड पर्सन का सर्विस एनिमल है, जैसे गाइड डॉग है, उसको अलाउ करते हैं। अदरवाइज लाइव एनिमल को बाकी किसी एयरलाइन में अलाउ नहीं किया जाता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.